मनुक्खी दिमाग कम्प्यूटर तों भी किदरे ज्यादा विक्सत है। अगर तुसी चौन देओ के तुसी वड़ियां वड़ियां पुस्तकानों याद कर लो, तां यह मुश्किल कम नहीं है। ए दसन तों पहला मैं एक कहाणी सुनोनों चौनियां जिसनले सिदान्थ ठीक परकार समझा जाएगा। कुछ साल पहला मैं एक लेख पड़िया सी, जो इस तरह है। एक मुहलेविच हर रोज शाम नूं पंच वजे दे आसपास एक मली होना सी। जो किसे दे कर उना दे लौन ते उना दे गमलियां ते पोद्यां दे साव साम संबाल करदा सी। मैं एक दो देन उसनूं आउंदेनू वेख्या, पर उस बारे कोई जानकारी ना मिली। एक दिन मैं अपने कारदी बैलकानी खड़ी सी, ता मैं उसनूं गली चौंदेनूं दूरों वेख्या। मेरे पुछन ते कारवालियां ने दस्या कि ओ माली है, जो पंदरा नंबर वालियां दे कार काम करदा है। अगले दिन उख फेर लंगया। हुन मेरी कोई उत्सुकता उस बारे नई रह सी, उस बारे मैं जान चुकी सी। अगले दिना विच जो दूवियों गली विच्चों लंगया, मैनू पता लग जानदार्या। कई वार उसनी किसे रंग दा कुड़ता पाया हूनदा, कदी किसे हो रंग दा पाया हूनदा, पर जिस अंदाज नलो साइकल चलाू दा सी। जिमें साइकल दे हैंडल ते कैंची टंगी हून दे सी, पिछे केरियर ते खुरपे रखे हून दे सी। मैंनों बिना विखे ही अंदाजा हो जान्दा सी के उस साड़ी गली विच आ गया है जा साड़ी गली विच्च वापस चला गया है। उस बारे हर जानकारी मेरे दिमाग विच फीड हो गई सी। एक विज्ञानक सिदांत है कि पहला किसे चीज बारे पूरा ज्ञान प्रापत करू उस्तों बाद ओ तो अड़े दिमाग वेच हौली-हौली फीड हो जानता है अपनी पढ़ाई कर दे समय वी इस सिदांत अनुसार कम करो तुसी जोवी पढ़ देओ जोवी उसनु याद करंदा एस सिदांत बहुत कारगर है मन लो तुसी एक पैरा पढ़िया है जिस विचले तथा नूँ, कॉंटेंट्स नूँ तुसी याद रखना है सबतों पहला पैरे नूँ ठीक परकार पढ़ो, समझो उस विच जोवी दसिया है उस ते छोटे छोटे पॉइंट बना लो ख्याल रखो के पैरे दे पूरे कॉंटेंट्स, मतलब पूरे तथ तुँ अड़े पॉइंट्स विच आ गई होन हुन पैंसिल नाल पैरे दे इक पासे, उना कॉंटेंट्स दे बिल्कुल नाल छोटे पॉइंट्स बना लो उदारन लई ए लाइन है शाजहान ने मुम्ताज बेगम दी याद वेच आगरे वेच ताज मेहल बनवाया इस एक लाइन दे चार पॉइंट बने पहला शाजहान, दूसरा मुम्ताज बेगम, तीसरा आगरा, चौथा ताज मेहल तुसी एक तों चार तक के पॉइंट लिखने हन इस वेच किसने की किथे ते क्यों दा कोई जिकर नहीं करना तुसी इस लाइन नो इनने त्याननल पड़ोंगे के तु अनुएना चारां पॉइंट्स तों इस दा वेरवा याद हो जाना चाईदा है इसे तरह तुसी हर लाइन वेच्चों पॉइंट लबो कई वार तेन चार लाइना दा इककी पॉइंट बन दे है ते कई वार इको लाइन वेच्चों कई पॉइंट मिल जान दे है पूरे पैरे दे पॉइंट्स बनाओ ते उस लाइन दे समने लिख दियो जित्थे वो कॉंटेंट जान तत दर्ज है इस परकार पूरे लेसन दी पॉइंट्स बना लो हुन इक अलग तों ओस सब्जेक्ट लई तुसी नोट बुक लो जिस विच लेसन वाइज हर लाइन विच इक इक करके पॉइंट लिख दे जाओ इक लाइन विच सिरफ इक पॉइंट लिखना है उपरों शुरू करो इक दो तेन चर इस तरह कर दी इक इक लाइन बाकी दी लाइन तो अडे कोल खाली पही है जे चाहो ता हर सफेदे विच कारिक लाइन खिच के इस दे दो हीसे कर लो फिर पॉइंट डबल लिखे जानगे तुसी शीट से उत्ते विच जया कर सकते हूं पर उशीट से बहुत अच्छी तरहां संबालने हैं पहने हैं कठियां रखने हैं पहने हैं पैरे वाईज हार पॉइंट वेखो उसनल जुड़दा कॉंटेंट या ताथ या समगरी मन ही मन दोहराओ समझो अगर किसे पॉइंट दे नाल तो अनू ओस समगरी बारे नहीं यादा रहा तां दुबारा तो ओस पॉइंट दी सारी समगरी नू डुंगा इविच पड़ो सिर्फ पढ़नें समझनें रट्टा नहीं मारना सिर्फ शाजहान तो तो अनू पता होना चाईद है कि उस समराट सी ते ताजमल तो पता चले कि एक इमारत है जो आगरे विच जै ते जो मुम्ताज बेगम दी याद विच बनाई के सी तो सी हून सारे पैरियां दी पॉइंट्स लिख लई है ते तो अनू उना बारे पूरी जानकारी हो गई है अगले दिन तुसी पॉइंट्स पड़ दे जाने ते दोहरां दे जाने अपने मान वेच उस पॉइंट दा सारा वेर्वा जान डिस्क्रिप्शन तो अनू पता है या नहीं बेशक अखा मीट के ओ पॉइंट बारे सोचो ते एस गल नू दोहराओ के की ओस पॉइंट्स दा सारा वेर्वा दिस्क्रिप्शन तो अटे सामने आ रहे है समझ आ रहे है जे बहुत मुश्किल होवे ता संखेप वेच अपने उस पॉइंट दे नाल उदा हलका जा डिस्क्रिप्शन लिख लो पर ऐसा किसे किसे पॉइंट वेच होएगा तुसी सारे पॉइंट्स ना लेदा नहीं लिख साकते अगले दिन फेर तुसी सारे पॉइंट्स पढ़ो ते समझो के की तुआ नू सब बारे पूरी जानकारी मिल चुकी सारा लेसन तो अधिकुल पॉइंट से रूप इच है तुसी अगले दिन फेर इक-इक पॉइंट पढ़ रहे हो ते डिस्क्रिप्शन नू मनी ही मन दोहरा रहे हो हर रोज तुसी यो पॉइंट पढ़ो ते तुसी देखोंगे कि हुन बहुत थोड़े समय विच्छी तुसी सारा लेसन दोहरा लेंदे हो ते तो अनू पूरा याद रहे है कुछ ही दिना विच ए लेसन तो अनू बिलकुल याद हो जानगी इस लेसन लेगी क्योंकि हुन तो अनू बहुत थोड़ा समय लग रहे है अगला लेसन एसे सिदा अंतनाल शुरू कर देओ कुछ महिनयां विच तो अढ़ियां, मोटियां-मोटियां के तबबां पहला पॉइंट से रूप विच नोटबोक से विच ते हौडी-हौडी तोड़े दिमाग विच आचुकियां होन गियां पूरी तरह फीड हो जान गियां तुसी हर लेसन जो हो चुका है दी जरूर दोहराई वाली रीडिंग कर दे रहने हैं, एंड तक, इमत्याना तक, खेडा ने चड़ना, इंज तुसी मेडिकल, इंजिनेरिंग, साइंसेज, आर्ट्स, हिस्ट्री, सोशल स्टाडीज, वर्गे साबजेक्ट्स नो पूरे तौर ते अपने दिमाग दे, कम्प्यूटर वेच, फीड कर सक दियो, तो अड़ी क्लास कोई भी होए, छोटी तो छोटी, ते वड़ी तो वड़ी, तुसी एस सिदा अंतनाल काम्याब हो जाओंगे, इमत्याना विच, तुसी ये वेख के हरान रह जाओंगे, कि जिस लेसन नो भी तुसी पॉइंट्स विच लिखे है, समझे है, वो सारे पॉइंट्स तुसी इमत्यानी समय विच, मन दिया अखा नाल साग शाथ वेख रही होंगे, तुसी सिर्फ पाशादी मदद नाल इना पॉइंट्स नो शीट से उतार नहीं है, इस सिदान्त अनुसार समझ के याद करन नाल, तो अडे एग्जामिनर इस दुबदा वेच होंगे, कि ओ तो अडे नंबर कित्थों कट्टन, हुन शॉट विच देखी, फर्स्ट स्टेप, पैरा पढ़िया, सेकिंड स्टेप, पूरे लेसन दे, पॉइंट बनाई, फूर्थ स्टेप, नोट बुक वेच एक-एक करके लिखे, एक लाइंच, एक को ही पॉइंट, फिफ्थ स्टेप, पॉइंट पढ़ना, अख़्ा मीट के उदे डिस्क्रिप्शन बारे दोहराई करनी, मानी मांच करने, इस्ट कोई डिस्क्रिप्शन नहीं याद आ रहा, तो डूंग आई नाल, फेर पुस्तक विच्छो पढ़ना, सेवन्थ स्टेप, हुन पूरा लेसन, पॉइंट से रूप विच तो अडे कोला आगिया, एट स्टेप, इस तरहां हर लेसन त्यार करू, नाइन्थ स्टेप, पहले लेसन भी दोहराओ, समा काट लगेगा, ते गले साब्जेक्ट भी तियार कर दे जाूँ, झालिया, पहले त्यार की ते लेसन तो अडे टिप्स ती आहों दे जानगे, ते होली होली, जिनने लेसन से चाऊंगे, तियार हूं दे रैनगे, लस्ट स्टेप, इं त्या नावी जो होएगा, ओ हैरान करन्वाला होएगा, तो अड़े लाईवी, तो अड़े गोण्डियां लाईवी.